नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वृश्चिक राशिफल साल 2024। वृश्चिक राशि वालों, सबसे पहली बात तो आपकी शनिदेव की ढैया चल रही है। इस साल आपका आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, लव लाइफ, आपका करियर, आपका बिजनेस, नौकरी, परिवार, तमाम चीज़ें कैसी रहेगी, चलिए शनिदेव की नज़र से देखते हैं, क्योंकि 2024 भी शनिदेव का ही साल है। तो देखिए 2024 का जो आरंभ हो, हुआ है वो कन्या लग्न और उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र से। तो ऐसे में सबसे महत्वपूर्ण ये है कि देवगुरु बृहस्पति जो 1 मई को मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में आएंगे और वृषभ राशि में आने के 2 दिन बाद ही देवगुरु बृहस्पति अस्त हो जाएंगे। और इसको हम ज्योतिषी भाषा में कहते हैं तारा डूबना। 3 जून को देवगुरु बृहस्पति उदित होंगे, उदय होंगे और 9 अक्टूबर को वह उल्टी चाल शुरू करेंगे, जो कि 4 फरवरी 2025 तक गुरु की उल्टी चाल रहेगी। जो शनिदेव हैं वो अपनी ही राशि कुंभ राशि में जारी रखेंगे अपनी गोचर। और वैसे तो शनिदेव कभी वक्री भी होंगे, मार्गी भी होंगे, यानी उल्टी चाल भी चलेंगे तो सीधी भी चलेंगे। लेकिन जो राहु हैं मीन राशि में और केतु कन्या राशि में हैं। तो बाकी ग्रह भी समय समय पर जैसे अपना चाल बदलते हैं बदलते रहेंगे। लेकिन वृश्चिक वालों, शनि की ढैया चल रही है आपके ऊपर, और फिर भी आपके लिए 2024 कई उपलब्धियां, कई सारे आपके लिए आशीर्वाद के रूप में आई है लेके, खासकर शनिदेव आपके लिए, क्योंकि खुशियां दस्तक दे रही हैं आपके दरवाजे पर। आपके राशि के स्वामी हैं मंगल, सूर्य के साथ वर्ष की शुरुआत में ही द्वितीय भाव में है और शुक्र बुध भी आपकी राशि में है शुरुआत में, और बृहस्पति 1 मई तक आपके छठे भाव में रहेंगे और दूसरा उसके बाद वो आपके सप्तम भाव में आएंगे। तो पहले, तीसरे और ग्यारहवें भाव को देवगुरु बृहस्पति देखेंगे। राहु आपके पंचम भाव में, केतु एकादश में। तो शनिदेव महाराज आपकी शुरुआत में तीसरे और चौथे भाव के स्वामी होकर चतुर्थ भाव में रहेंगे। तो ग्रहों की स्थिति ये कहती है कि अगर आप इस वर्ष मई के बाद कोई नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो अच्छा वक्त है। व्यवसाय का विस्तार पर भी आप विचार कर सकते हैं। जो लोग अविवाहित हैं, विवाह होने की पूरी संभावना दिख रही है। बुध और शुक्र साल की शुरुआत में प्रथम भाव में है, पंचम भाव में राहु है, तो प्रेम जीवन खूबसूरत है। हो सकता है प्रेम विवाह करें क्योंकि अच्छे योग बने हुए हैं। देवगुरु बृहस्पति जब सप्तम भाव में जाएंगे तब आपके लिए अनुकूल परिणाम होगा, खासकर जो लोग जॉब करते हैं, नौकरी में पदोन्नति के भी योग बनेंगे। और शनिदेव की कृपा से अगर आप जॉब करते हैं, जॉब के लिए प्रयासरत हैं तो जॉब प्राप्ति के भी मजबूत योग बनेंगे। शत्रु विरोधी चाहकर भी आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। सूर्यदेव अप्रैल में जब आपके छठे भाव में आएंगे तब नौकरी में बड़े पद परिवर्तन, पद आपको प्राप्ति करवाएंगे। हालांकि अगस्त का महीना भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा नौकरी के मामलों में, करियर के मामलों में। हालांकि इस समय देखिए 2024 में जीवन में अनेक तरीके से महत्वपूर्ण बदलाव होगा। एक तरफ तो इनकम के साधन बढ़ेंगे पक्का वाला, दूसरा लंबी दूरी की यात्रा, विदेश यात्रा के योग बनेंगे और ग्रहों का गोचर आपके लिए समाज में एक अलग आपको पहचान दिलाएगा। सीनियर अधिकारी का आपको हर कदम पर सपोर्ट मिलेगा। हाँ, आप अप्रैल, जुलाई, अगस्त, नवंबर और दिसंबर, ये जो पाँच महीने हैं ये आपके लिए बहुत शानदार रहेंगे। इन पाँच महीनों में ज़्यादा सफल होंगे आप। और देवगुरु बृहस्पति की कृपा भी बरस रही है तो बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद भी आपको मिलता रहेगा। हालांकि इस वर्ष भौतिक सुख सुविधाएं बढ़ेंगी और शनिदेव महाराज, देवगुरु बृहस्पति दोनों की चूंकि कृपा है तो समस्याओं से वो बचाएंगे। आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। जो लोग व्यवसायी हैं उनके लिए भी लाभकारी है, खासकर अगर आर्ट के क्षेत्र से जुड़े हैं तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। प्रेम जीवन अच्छा है क्योंकि लव मैरिज के योग हैं, साथ ही उनके साथ वक्त भी आप बिताएंगे। मनचाही नौकरी पाने की भी संभावना है। मई जून में आपका सुख सुविधा बढ़ेगा।